ये है बॉलीवुड की आने वाली 10 ब्लॉकबस्टर फ़िल्में जो आते ही बॉक्स ऑफ़िस पर धमाल मचाने वाली है। नंबर 10 सिकंदर। सिकंदर बॉलीवुड की आने वाली काफ़ी बड़ी एक्शन थ्रिलर फ़िल्म होने वाली है। इस मूवी के मेन लीड में सलमान खान देखने को मिलेंगे और सलमान के फैंस के साथ इस मूवी के लिए सलमान खान खुद ही काफ़ी एक्साइटेड है। सिकंदर मूवी का बजट 450 करोड़ के आसपास है, जिसके अंदर आपको हॉलीवुड लेवल का एक्शन देखने को मिलेगा और यह मूवी आप सभी को 2025 तक देखने को मिल सकती है। नंबर नौ, किंग। किंग बॉलीवुड की तरफ़ से आने वाली काफ़ी बड़ी एक्शन ड्रामा मूवी है। इसके मेन लीड में सभी को शाहरुख खान और उनकी बेटी सुहाना खान देखने को मिलेंगी। खबरों की माने तो किंग मूवी के अंदर ऑडियंस को ज़बरदस्त एक्शन देखने को मिलने वाला है। मूवी की शूटिंग बहुत ही जल्द शुरू होने वाली है और ये फ़िल्म भी 2025 तक रिलीज़ होगी। नंबर आठ, Tiger versus Pathaan. Tiger versus Pathaan spy universe और बॉलीवुड की तरफ़ से आने वाली सबसे बड़ी फ़िल्म होने वाली है। इस फ़िल्म के मेन लीड में आप सभी को बॉलीवुड के दो बड़े मेगा स्टार शाहरुख खान और सलमान खान देखने को मिलेंगे। मूवी का बजट 500 करोड़ बताया जा रहा है। इस मूवी में रियल स्टंट देखने को मिलेंगे और यह फ़िल्म आप सभी को 2026 में देखने को मिल जाएगी। नंबर सात, वॉर टू बॉलीवुड की तरफ़ से आने वाली काफ़ी बड़ी एक्शन मूवी होने वाली है। ये वॉर मूवी की सीक्वल है और इस बार भी मेन लीड में आप सभी को ऋतिक रोशन दिखेंगे। साथ ही कियारा एडवानी और जूनियर एनटीआर जैसे कमाल के एक्टर देखने को मिलेंगे। यह मूवी आप सभी को 15 अक्टूबर 2025 में देखने को मिलेगी। नंबर छह, Singham again. Singham again most awaited action फ़िल्मों में से एक है। कास्ट की बात करें तो इसमें अजय देवगन, रणवीर सिंह, टाइगर श्रॉफ और दीपिका पादुकोण जैसे बड़े एक्टर देखने को मिलने वाले हैं, जिस वजह से यह फ़िल्म 2024 की सबसे बड़ी फ़िल्म बन सकती है। नंबर पाँच, बेबी जॉन। ये काफ़ी बड़ी एक्शन मूवी होने वाली है। मूवी के मेन लीड में वरुण धवन नज़र आएँगे। खबरों की माने तो ये मूवी रीमेक होने वाली है विजय थलापति की सुपरहिट फ़िल्म थेरी की। बेबी जॉन का टीजर अभी हाल ही में आया है, जिसके अंदर काफ़ी ज़बरदस्त एक्शन देखने को मिल रहा है। नंबर चार, रामायण। ये बहुत बड़ी माइथोलॉजी ड्रामा मूवी होने वाली है, जिसको डायरेक्शन देंगे नीतीश तिवारी, जिन्होंने दंगल जैसी कमाल की फ़िल्म बनाई है। इस मूवी के मेन कास्ट के अंदर आपको बॉलीवुड और साउथ सिनेमा के काफ़ी बड़े एक्टर देखने को मिलने वाले हैं, जैसे रणबीर कपूर हमें राम जी के किरदार में और साई पल्लवी सीता जी के किरदार में नज़र आएँगी। ये फ़िल्म 2026 तक देखने को मिल सकती है। नंबर तीन, जोली एल एल थ्री। इस फ़िल्म में सभी को अरशद वारसी और अक्षय कुमार, ये दोनों एक्टर एक साथ देखने को मिलने वाले हैं। वो भी कोर्ट रूम के अंदर एक दूसरे के खिलाफ, जिसे देखने में काफ़ी मज़ा आने वाला है। ये फ़िल्म आपको 2025 में देखने को मिलने वाली है। नंबर दो, स्त्री टू। ये बॉलीवुड की तरफ़ से आने वाली काफ़ी बड़ी हॉरर कॉमेडी मूवी है। ये 2019 में आई स्त्री मूवी का सीक्वल है। इसमें राजकुमार राव, श्रद्धा कपूर और पंकज त्रिपाठी के साथ साथ और भी कई सारे बेहतरीन एक्टर देखने को मिलेंगे। वहीं स्पेशल कैमियो के तौर पर वरुण धवन भी देखने को मिल सकते हैं। ये फ़िल्म आपको 30 अगस्त 2024 को देखने को मिलेगी। नंबर एक, Krrish four. Krrish Indian cinema का अब तक का सबसे बड़ा सुपर हीरो रहा है। क्रिश फोर के डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद है। मूवी के मेन लीड में आप सभी को एक बार फिर से ऋतिक रोशन देखने को मिलेंगे और कोई मिल गया का जादू भी दोबारा नज़र आ सकता है। बड़े बजट पर बनने वाली ये फ़िल्म आपको अगले साल तक देखने के लिए मिल जाएगी।